लेटिस्ट न्यूज के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूज अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर प्लिक करें एक तरफ तो मुख्यमंद्री कहते हैं कि डॉक्टर रमन गलत फ़िमी पैदा कर रहा है और यह बार बार अपने बयान बदल के अपनी 36 गड़ की जनता को गलत फ़िमी में डालने का प्रयास कर रहा है एक तरह पहले तीन रोज पहले केंद सरकार का विरोध और आज केंद सरकार को धन्यवाद देने के लिए पत्र लिख रहा है और यह कहा जाता है कि आज डॉक्टर रमन ने का कि पचीज सो उर्पिया धान खरीदी की बात विदान सब्स मिकाम हैं फिर से कहना चाहूंगा आज तारिक तक चत्तिजगड के किसानों के चुनाओ घोसना पत्र के अनुरूप जो कांग्रेस ने घोसना पत्र में लिखा था 25 सुरूपय में धान खरीदी हम करेंगे आज तारीक तक पिछले साल के धान का पैसा किसानों को नहीं मिला है यारोप मैंने विदान सभा के अंतर लगाया था और उसमें मैं कायम हूँ कि हाँ अभी तक नहीं दिया गया है सवाल दूसरी बात है कि 36 गड़ में सरकार ने पूरी विवस्ता को चौपट करने की जवाबदारी खुद सरकार के उपर है आज यो कहा जा रहा है कि सोसाइटी जाम हो गया सोसाइटी जाम क्यों हुआ यह क्या फूट के अधिकारी नहीं जानते यहां बैठे विए अधिकारी नहीं जानते और मुख्यमंतरी को समझ नहीं आ रहा है कि आपने जितने भी सोसाइटी हैं उसमें धान को लिफ्ट करके और उसको संग्रहन के अंदर तक ले जाने का लिए संग्रहन के अंदर बना है संग्रहन के अंदर के capacity 35 लाख metric ton हमने बनाई थी 35 लाख metric ton इसका मतलब यह है कि 35 लाख metric ton को आप संग्रहन के अंदर में डाल सकते हो अभी तक 2 लाख से जादा धान को सोसाइटी से संग्रहन दालos कि आप सोसाइटी को खाली करना है तो पूरे के पूरे धान को परिवहन की प्रक्रिया होती है और यह हर साल होता है 15 साल हमने किया उसको परिवहन के लिए संग्रहन के अंदों तक भेजा जाता है बफर लिविट जो रहती है वो 10% से उपर आस्तक नहीं हुआ यह जीब सरगार है कहीं कहीं बफर स्टॉग मैं कल रिगॉर्ड देख रहाता है 66% कहीं 40% कहीं 30% सोसाइटी की कैपसेटी को इतना ज़्यादा आप भर दोगे और 10% टोटल कॉंटिटी का बफर स्टॉग पूरे सोसाइटी को मिला कर होता है ये सहद्धान्ती ग्रूप से नियना है आज से नहीं दस साल पहले लिया जा चुका है उसके भी क्रियानवन नहीं कर रहा है और पूरे सोसाइटी को जान भूज कर रिब्लॉक कर रहा है बारदाना खरीदी के लिए केंद सरकार को ये हर बात अच्छा है तो भूबे सरकार और ठीक नहीं हो रहा है तो केंद सरकार को ये स्प्रगार की राजिती किसी राजय और किसी केंदर के बीच में नहीं देखा इतने उथला आरोब लगाने बारदाना नहीं खरीद पा रहे हो भाई बारदाना खरीद नहीं किसे आज किसान सबसे जादा संकट में है किसान जितना रो रहा है इस्थान खरीदी में रोज रोज के नए नाटक से ये किसान निए उसको याद रखेगा भूलने वाला नहीं है किसान की तुम बाने बाजी करके इधर उधर की बात करके किसान को भका रहो आप जिए पंजाब में डिड़् करोड लाक मेट्रिक टन से लेकर दो करोड लाक मेट्रिक टन का प्रकेरमिक होता है और कहीं बारदाना का संकट नहीं आता उत्तर मेश्ञेस में कहीं संकट नहीं आता है अकेला प्रदेश 36 गड़ में 40 लाग आते आते हाफने लगे हैं और आप कहरें कि बारदाना नहीं है इस ला रहा है 40 रुपिया में बारदाना दे रहा हो 15 रुपिया कहे के लिए 25 रुपिया का नाटक बाजी हो रहा है आप तो दान खरीदी के पूरी सिस्टम क चोपट करके रख दिया हो और आज फिर ये आकरी में जब जनौरी खतम हो जाएगा ये रोज धान खरीदी को बंद करने का बारदाने को लेकर ये बार बार ऐसे समय खराब करते जाएंगे और ये धान खरीदी सो बचना चाहते हैं जहां तक राज सरकार की सवाल है जो प् अपने पीडियास के लिए जहां नागरिक आप उरती निगम के माध्यम से गोडाउन में उतना चावल तो आप स्टाक रखो ना उतना चावल स्टाक रखोगे तो आपका अपने आप मिलर को काम मिल जाएगा और जो बार बार कहते हैं कानमती नहीं मिली अपसी ऐसे आप अ खपत हो जाएगा चोबीस लाख ये मिल गया चोबीस और बाइस को मिला जए च्छाशी लाख मेट्रिक टन हो गया अभी चाशी फटी सीक्स लाइक्स मेट्रिक टन राइस को आप मिलर से मिलिंग करा हैं इस बात के लिए भी जो आरूप लगाते हैं कि हमारे पास जो हम गया सड़ा कैसे आपने कस्टम मिलिंग के अनमती नहीं दी पैसे के बंदर माट में उसको रोग दिया गया और पांच लाख मेट्रिक टन से ज्यादा धान ये दी सड़ रहा है इसके लिए जवाबदर राजसरकार की है और राजसरकार को ये तै करना चाहिए दी उसमें ज जाने के लिए प्रक्रिया करो और इसको मिलिंग करो सड़ा हुए धान के कोई मिलिंग करता है क्या इसके लिए मिलिंग के विश्ता कैसे होगी इसलिए इस प्रकार के बहाने बाजी से मद बचिये आपको धान खरीदना है नब्बे लाख में टिक्टन ही खरीदना है तो न कर दोपर ट्वंटीए